यहाँ पर ये जो है हमारी देवी माँ की प्रतिमा बनाई जा रही है। तो ये देखिए भाई, ये है फर्स्ट लुक माता जी का। बड़ी महाकाली होती है, उनके जैसा स्वरूप था पिछली बार का महाकाली का। इस बार का जो फेस है थोड़ा सा चेंज हुआ है। तो भाई नवरात्रि को अब सिर्फ दो दिन का समय बचा है और मैं अभी आया हूँ प्रेम मंदिर में। प्रेम मंदिर जस्ट हमारे राइट टाउन के पास जो पड़ता है। और भाई यहाँ पर ये जो देवी जी की प्रतिमा बनाई गई है, बिल्कुल हमारी जो जैसी बड़ी महाकाली होती है जो कि गड़ा फाटक में विराजमान होती है, सेम जो है उन्हीं के जैसा स्वरूप दिया गया है माता को। तो आप एक काम करिए, आपको मैं पहले यहाँ की कुछ क्लोजअप शॉट्स दिखाता हूँ, उसके बाद फिर जो है यहाँ की मूर्ति के बारे में आगे वीडियो पे बताऊँगा। तो अभी देखिए, अभी मैं खड़ा हूँ प्रेम मंदिर वाले मोड़ में और वो आपको सामने राइट टाउन स्टेडियम दिख रहा होगा। और यहाँ पर ये जो है हमारी देवी माँ की प्रतिमा बनाई जा रही है। तो चलिए अब आपको अंदर चल के दिखाता हूँ। तो ये देखिए भाई, ये है फर्स्ट लुक माता जी का। और अभी आप जैसा कि देख सकते हैं पेंटिंग वगैरह पूरी कंप्लीट हो चुकी है। मूर्ति में जो है कल रात में ही पेंटिंग का काम हुआ है। और अभी देखिए भैया आए हुए हैं और इनको जो पैरों में जेवर होता है वो पहनाया जा रहा है। तो भाई देखिए अभी मैं खड़ा हूँ देवी जी के जस्ट पास में, ये आप यहाँ से देख सकते हैं। भाई बहुत ही सही मूर्ति बनी है, बहुत ही प्यारी मूर्ति बनी है इस बार की ये। मैं आपको इनके शिवजी दिखाता हूँ। ये देखिए वो पूरे बन के भाई तैयार हो चुके हैं, मूर्ति भी पूरी फाइनल है, सिर्फ जो है इनमें बाल वगैरह लगने का काम है तो वो कल होगा। और उसके अलावा यदि हम इनके फेस की बात करें, अभी आप जैसे देख पा रहे होंगे इनका फेस जो है अभी ढका है, ये ये स्थापना होने के बाद खुलेगा। और मैं आपको इनकी पिछले साल की मूर्ति दिखाता हूँ। तो ये देखिए, ये जो आप मूर्ति देख पा रहे होंगे सेम बिल्कुल डिट्टो जो हमारी बड़ी महाकाली होती है उनके जैसा स्वरूप था पिछली बार का महाकाली का, लेकिन इस बार का जो फेस है थोड़ा सा चेंज हुआ है। और जब होगा स्थापना होगी, माता जी बैठ जाएंगी, उसके बाद फिर मैं आपको दिखाऊंगा। आप देखिएगा मूर्ति सच में बहुत ही सुंदर बनी है। मैंने इनकी फ़ोटो देखी है, उसमें बहुत ही प्यारा फेस है माता जी का। तो भाई यहाँ से देखिए आप इनको, कितनी प्यारी मूर्ति लग रही है देखने में, बहुत ही मनमोहक, बहुत ही शानदार। जो माता ने बनने के बाद रूप लिया है खासकर पेंटिंग के बाद, वो बहुत ही शानदार है भाई। आप देख सकते हैं देवी जी की प्रतिमा को।
बहुत ही सुंदर मूर्ति बनी है ये, बहुत ही अद्भुत। से देखिए भाई आप इनकी ये मुंडों की माला है जो देवी जी पहनती हैं। उसके अलावा ये हाथ वगैरह देख सकते हो, बहुत ही प्यारा लुक दिया है भाई देवी जी पे। और यहाँ से देखिए ये हाथ वगैरह, ये त्रिशूल वाला हाथ रहेगा और इसकी जस्ट ये जो ऊपर है ये इसमें तलवार पकड़ाई जाएगी। उसके बाद ये जो हाथ में है माता खप्पर पकड़ती हैं और ऊपर राक्षस का मुंड रहेगा। तो ये सब चीज़ें कल होनी है।
तो अभी आपने ये जो महाकाली देखी, इन्हें गढ़ा फाटक वाली महाकाली के स्वरूप में बनाया गया है। और यदि हम इनकी स्थापना की बात करें तो बैठकी के दिन माता जी की स्थापना करी जाएगी। और जो मूर्ति ने बनने के बाद रूप लिया है भाई, बहुत ही नेक्स्ट लेवल है। तो भाई ये था आज के लिए। मूर्ति आपको कैसी लगी मुझे नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और भाई जो देवी जी को स्वरूप दिया है भैया ने इस बार, बहुत ही शानदार था। चलिए तो ये था आज के लिए। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मिलता हूँ मैं आपसे अगली किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय श्री राम, जय माई की, मिलते हैं।